Fertilization, the process, first the contents, definition of Fertilization, methods of Fertilization, Vitaline Layer, Fusion of Egg and Sperms, Egg Activation and the Diagrammatory Representation of the Fertilization process. Students first the Fertilization, जब Fertilization तो हम जब Sexyory Production की करते हैं, तो फिर भी हम यही कहते हैं, कि Sexyory Production एक ऐसा फिनामिना है, जिसमें Fertilization होती है, तो Fertilization क्या है? Fertilization बेसिकली वो प्रॉसस है, जिसके दोरा एग और स्पर्म आपस में इचे गेजियरे, टू फांब जाइगोट, जाइगोट जो है वो अब जाइगोट है, वो अगली जिनरेशन का पहला सेल है, पहला नमाहिनदा है, यहने आगे जो यंगון बनेंगे वो उसका पहला है अस से copulation method copulation में simple यह होगा कि male और female करीब आएंगे male अपना penis जह हो insert करेगा female के reproductive track के अंदर और sperm जहाँ उसको transfer करतेगा तो copulation method है fertilization के लिए एक method है second one clinical connection है clinical connection जहाँ इसमें simply क्या होता कि दो animals male और female करीब आते हैं cloaca एक दुसरे के साथ करीब लाते हैं तो male अपने sperms cloaca के through female के cloaca में inject करता है यह insert करता है यह प्रस जदा birds के अंदरा में मिलता है birds के आता है और दोनों अपने cloaca को करीब करते हैं उसके कहता कि male जहाँ sperm को transfer करेगा female के जहाँ रिप्रड़क्टिव ट्रैक में यह कलोएक का में है third method जो वाया spermatophores है अच्छा यह method है जिसमें आम तुरुपर male जहाँ एक ball of sperm produce करता है जिसको spermatophore कहते है spermatophore फिर आगे female reproductive track में transfer किया जाता है उसको वहाँ फिर membrane है एक एक की यह तो होगी cell membrane एक की cell membrane के अलावा एक कोर membrane है cell के एक के उपर that is गलता vital membrane membrane आहम तुरुआ transparent होती है और different types of fibrous proteins की बनी होती है इसके लावा vital membrane के उपर sperms को attract करने या उसके connect करने के लिए adhere करने वाले receptors होते है तो receptor for sperm sperms और इसके लावा fibrous proteins जो हैं यह क्या करती है दोनुं मिलकर जाओ vital membrane जाओ बनाती है sperms के लिए ज़रूरी है को vital membrane को whole बनाकर वहां से उसको cross करें जी अब जैसे मैंने कहा कि sperms के लिए ज़रूरी है को vital membrane को cross करें इसके लिए पर किया है कि sperms के स्के हेड है और हेड के को क्या हम कहते हैं कि उसमें जाओ acrosome लाइसेंस होती है sperms के हेड को acrosome बोलते हैं acrosome के अंदर क्या चीज़ मुझे है license है license वो enzymes हैं जो क्या करेंगे वो जो इसकी vital membrane है उसको whole create करेंगे को इसकी digestion करेंगे तो इसके आम तो पर specific enzyme जाओ लाइसेंज अब release होंगे sperms के तो उसमें क्या करेंगा वो एक whole create हो जागा जिसके स्पर्म जाओ आगे egg तक जाओ पहुंच जागा या आगे की membrane तक पहुंच जाएगे अब यह एक इंडरस्टनी बहुत सारे sperms जाओ अप्रोच करते हैं एग को लेकिन एक वक्त में सिर्फ एक ही sperm successful होगा एग की fertilization के लिए बाकी जो होते हैं वो या तो उनके पास इतनी energy नहीं होगी या फिर यह होगा कि they will be delayed वो जो सबसे पहले fertilization करेगा वही successful रहेगा और जो बाद वाले होंगे वो successful नहीं होगे अब sperm स्पर्म जब एग के साथ fuse हो रहा होता है तो उसके 2-3 cases हो सकते हैं कुछ cases में सिर्फ sperm का nucleus जो है वो एग तक पहुंचता है जो उसकी tail है या mitochondria वो नहीं पहुंचेंगे कुछ वो होंगे जिसमें nucleus और कुछ mitochondria पहुंच जाएंगे या actually membrane को जाकर sperm attach करेगा attack करेगा इसकी membrane के उपर तो egg will get activated egg activate हो जाएगा वो sperm को अंदर ले आएगा और इसके बाद next sperm के entry को बेहन कर दी जाता है तो इस process को हम क्या कहते हैं यह egg activation basically metabolic process का एक series है जिसमें जो egg है वो embryo में convert होना अगर cell divine start करा देगा और मजीद किसी भी sperm के अंट्री को ban कर दिया जाता है this is the overall process of fertilization को आप देखें सबसे पहले number one position के उपर sperm जो है इसने अप्रोच किया है egg को एग के उपर यह जो vitamin membrane जो है उसका दूसरा नाम है zona palisoda mammals के अंदर vitamin membrane को zona palisoda भी बोला जाता है पहले उसी डव बोला जाता है सबसे पहले egg के जो sperm है उसके head के उपर hydrolytic enzymes हैं यह basically है हमारे पास license है ठीक है या एक्रोसों के अंदर license या hydrolytic enzymes हैं hydrolytic enzymes जब release होगा तो क्या होगा कि जो vitamin membrane या zona palisoda उसमें hole हो जागा सुराख पैदा हो जाएगा और यह egg पहुंच जाएगा कहां तक egg की membrane तक अब egg की membrane के पास receptors मुझूद है sperm और receptor से bind करेगा और इसके बाद यह क्या करेगा it will fuse with the अब इसके different बताएगा कुछ केसे में सिर्फ nucleus यह वह sperm egg के अंदर जाकर fuse होगा कुछ केसे में nucleus के लावा सेंट्रियोल इसके पास है collar मुझूद है और even some cases में यह पूरे काप्रस्पम जाओ fuse करेगा जाकर इसके साथ egg के साथ fertilization का process complete हो जाएगा जाएग के लाएगा प्यावी गिए- жret пр원 आए-ग